नमस्कार दोस्तों, और study with gyan prakash में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग EVS यानी कि environmental Science पर्यावरण के एक सौ इक्यावन बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को करेंगे डिस्कस। ये प्रश्न आपकी परीक्षा में सीधे सीधे पूछे जा सकते हैं, इसलिए पूरा वीडियो आप लोग ध्यान से देखिएगा। देखिए फ्रेंड्स, सोशल मीडिया अगर आप इस्तेमाल करते हैं और हमसे भी कनेक्ट होना चाहते हैं तब आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर या टेलीग्राम पर study with gyan prakash लिखकर सर्च कर सकते हैं। इस लेक्चर की पीडीएफ को अगर डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम पर मैसेज कीजिएगा या फिर टेलीग्राम पर जाकर इसे डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। चैनल पर अगर आप पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और इसे एक्टिवेट कर लीजिएगा। और वीडियो अगर आपको पसंद आएगा तब आप इसे लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो और पहला क्वेश्चन देखते हैं। बताइए कि विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स, विश्व पृथ्वी दिवस प्रतिवर्ष 22 अप्रैल को मनाया जाता है और ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसलिए आपको इसको बिल्कुल ध्यान से देखना है। देखिए फ्रेंड्स, ये दिन हर साल जलवायु संकट और पर्यावरणीय समस्या की ओर ध्यान आकर्षित करने के लिए मनाया जाता है। पहली बार इसे मनाया गया था 1970 में, 1970 में। और इस वर्ष की थीम क्या है? देखिए फ्रेंड्स, इस वर्ष की जो थीम है वो है रीस्टोर आवर अर्थ। ठीक है, तो ये थीम है, इसको आपको याद रखना है। 2021 की थीम है रीस्टोर आवर अर्थ। भारत में नई वन नीति कब बनी थी? तो फ्रेंड्स देखिए, भारत में दो वन नीतियां अब तक बन चुकी हैं। आपको बता दें कि भारत उन कुछ देशों में है जहां पर 1894 से ही वन नीति लागू है। 1952 में और फिर 1988 में संशोधित वन नीति लागू की गई, यानी कि पहली बार 1952 में, दूसरी बार जब नई वन नीति बनी थी तो 1988 में बनी थी। तो ये चीज़ें आपको बिल्कुल याद रखनी है। आगे बढ़ते हैं। भारत में चंदन की लकड़ी के सर्वाधिक वन किस राज्य में है? तो इसका उत्तर हो जाएगा कर्नाटक में है। और देखो, एक रेड डाटा बुक होता है, रेड डाटा बुक, तो इसमें क्या होता है? तो याद रखना कि संकटापन्न पादप यानी कि पौधे और जीव जंतु जो होते हैं उनकी लिस्ट होती है रेड डाटा बुक में। फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर स्थित है? तो इसका उत्तर हो जाएगा उत्तराखंड में, जो कि देहरादून में, मतलब देहरादून उत्तराखंड में यह स्थित है। और मिनी माता रोग किसके कारण होता है? देखिए फ्रेंड्स, मिनी माता रोग जो होता है ये, अ, पारद यानी कि पारा युक्त जो मछलियां थी उसको खाने की वजह से लोगों के शरीर में घर कर जाता है और बहुत सारे लोग इससे मारे गए थे। मिनी माता नामक एक स्थान के पास ही ये फैला था, तो इसीलिए इसे मिनी माता रोग नाम दिया गया था। ब्राउन एयर का संबंध किससे है? ब्राउन एयर, तो फ्रेंड्स देखिए, जो ब्राउन एयर होता है यह प्रकाश रासायनिक धुआं होता है। और Indian Institute of Forest Management कहाँ पर स्थित है? तो अगर ये क्वेश्चन आया कि Indian Institute of Forest Management कहाँ पर है, तो इसका उत्तर हो जाएगा भोपाल।
भारत में जल प्रदूषण निवारण और नियंत्रण कानून कब बना था? भारत में जल प्रदूषण निवारण और नियंत्रण कानून बना 1974 में। आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है कि पर्यावरणीय आयोजन के साथ मूलतः संबंधित है नीरी, और नीरी का जो हेडक्वार्टर है वो मिलेगा आपको नागपुर में। तो ये प्रश्न कई बार रिपीट हुआ है, ठीक है। और अगला क्वेश्चन होगा कि सबसे मुख्य वायु प्रदूषक कौन सा होता है? तो ये होता है कार्बन मोनोऑक्साइड। और विश्व टाइगर दिवस ये कब मनाया जाता है? ये प्रतिवर्ष होता है 29 जुलाई को, ये भी आपको याद रखना है। एक सींग वाला जो गैंडा होता है फ्रेंड्स, देखिए जो गैंडे होते हैं वो दो तरीके के होते हैं, दो सींग वाला गैंडा और एक सींग वाला गैंडा। तो एक सींग वाला गैंडा जो होता है यह मुख्य रूप से काजीरंगा में पाया जाता है। काजीरंगा जो नेशनल पार्क है ये कहाँ पर स्थित है? ये असम में स्थित है। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो फ्रेंड्स याद रखना कि केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान ये भरतपुर राजस्थान में है। और भारत में सबसे कम वन क्षेत्र कहाँ पर है, यानी कि किस राज्य में भारत में सबसे कम वन क्षेत्र पाया जाता है? तो ये राज्य है हरियाणा। पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो याद रखना कि पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र ये स्थित है बेंगलोर में। और सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पर पाई जाती है? उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में। तो फ्रेंड्स ये जो वीडियो है जो कि आप देख रहे हैं, ये वीडियो बनाने का उद्देश्य यही है कि आपकी परीक्षाएं निकट हैं तो तेजी से एक बार उन सभी प्रश्नों का रिवीजन हो जाए वन लाइनर के रूप में, जो कि आपकी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन होगा, भारत का पहला बायोस्फीयर रिजर्व ये कहाँ पर है? तो याद रखना कि भारत का जो पहला बायोस्फीयर रिजर्व है ये है नीलगिरी, ठीक है। और भारत में राष्ट्रीय वन नीति कब शुरू हुई थी? तो भारत में जो राष्ट्रीय वन नीति थी ये उन्नीस सौ बावन में स्टार्ट हुई थी। नई वन नीति 1988 में हुई थी, ये प्रश्न मैंने अभी आपको बताया था। ट्रोपोस्फीयर में कितनी ऊंचाई पर एक डिग्री तापमान कम हो जाता है? ट्रोपोस्फीयर में कितनी ऊंचाई पर एक डिग्री तापमान कम हो जाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा एक सौ पैंसठ मीटर जाकर, मतलब एक सौ पैंसठ मीटर पर एक डिग्री तापमान जो होता है ये ट्रोपोस्फीयर में कम होता जाता है। विश्व वन्यजीव कोष द्वारा प्रतीक के रूप में किस पशु को लिया गया है? तो ये होगा पांडा। और जल प्रदूषण निवारण और नियंत्रण अधिनियम कब बना था? 1974 में। 1974 में ही जल प्रदूषण निवारण और नियंत्रण अधिनियम को बनाया गया था। किस ग्रह को शाम का तारा कहा जाता है? तो याद रखना कि शुक्र ग्रह को शाम का तारा कहते हैं। और अगला क्वेश्चन होगा कि किसे विश्व की छत कहा जाता है? यह प्रश्न कई बार रिपीट हुआ है। तो विश्व की छत कहा जाता है किसको? पामीर का पठार, जो कहाँ पर स्थित है? यह तिब्बत में स्थित है। काली मिट्टी का विस्तार कहाँ पर पाया जाता है? तो फ्रेंड्स याद रखना कि काली मिट्टी सबसे अधिक पाई जाती है महाराष्ट्र में। और काकरापार परमाणु शक्ति केंद्र यह किस राज्य में स्थित है? तो यह गुजरात में स्थित है। विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो याद रखना फ्रेंड्स कि विश्व की सबसे लंबी नदी है नील नदी और यह अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है।
अगर प्रश्न आएगा कि एशिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है, तब ये हो जाएगा वांगहो। और विश्व मलेरिया दिवस ये कब मनाया जाता है? 25 अप्रैल को होता है प्रतिवर्ष विश्व मलेरिया दिवस। और विश्व में सबसे लंबा प्लेटफार्म कौन सा है? अगर ये प्रश्न आया तब तो याद रखना कि उत्तर प्रदेश का जो गोरखपुर का प्लेटफार्म है ये विश्व में सबसे लंबा रेलवे प्लेटफार्म माना जाता है। तो विश्व में सबसे लंबा रेलवे प्लेटफार्म गोरखपुर का स्थित है, जो कि उत्तर प्रदेश में है। सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? तो बुध सबसे छोटा ग्रह है और सबसे बड़ा ग्रह है बृहस्पति, ये भी आपको याद रखना है। किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? तो यह नदी है कोसी नदी। कोसी नदी को बिहार का शोक कहते हैं। और वायुमंडल में सर्वाधिक कौन सी गैस प्रतिशत रूप में पाई जाती है? तो फ्रेंड्स याद रखना अबाउट 78% जो गैस है ये नाइट्रोजन है वायुमंडल में। तो नाइट्रोजन सबसे अधिक मात्रा में पाई जाने वाली गैस है। अगला क्वेश्चन होगा, कोणार्क का सूर्य मंदिर किस प्रदेश में स्थित है? तो कोणार्क का सूर्य मंदिर, इसे जो है ब्लैक पगोडा मंदिर भी कहते हैं, ये ओडिशा में स्थित है। और धरती के क्षेत्रफल का कितने प्रतिशत पानी है? अगर ये क्वेश्चन आया तब तो इसका उत्तर हो जाएगा 71%। भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा किस देश से लगती है? तो याद रखना कि भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा लगती है बांग्लादेश के साथ। गैस सिलेंडरों में गैस लीकेज का पता लगाने के लिए किस पदार्थ को मिलाया जाता है? तो ये पदार्थ होता है इथाइल मरकेप्टन, इसे कहते हैं इथाइल मरकेप्टन। भारत में किस वन को वैश्विक विरासत का वन माना जाता है? वैश्विक विरासत का वन माना जाता है पश्चिम बंगाल का जो सुंदरबन है। और भारत में वन महोत्सव कब होता है? तो यह 1 जुलाई को होता है। और ये भी याद रखना कि 1 से लेकर 7 जुलाई तक वन महोत्सव सप्ताह मनाया जाता है। 1950 में इसकी शुरुआत की गई थी। और मरुस्थल में उगने वाले पौधे को क्या कहते हैं? तो मरुस्थल में जो पौधे उगते हैं उनको कहते हैं जीरोफाइट्स। कई बार पूछा गया प्रश्न है ये। निम्न में कौन सा एक सागरीय राष्ट्रीय उद्यान है? सागरीय राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो विकल्प है भितरकनिका, मानस, मन्नार की खाड़ी और सुंदरबन। इसमें उत्तर हो जाएगा आपका मन्नार की खाड़ी। ग्रेट हिमालय राष्ट्रीय पार्क, जिसे यूनेस्को ने विश्व धरोहर स्थल घोषित किया हुआ है, यह किस प्रदेश में स्थित है? तो फ्रेंड्स याद रखना कि ग्रेट हिमालय राष्ट्रीय पार्क ये हिमाचल प्रदेश में स्थित है। और पादप वृद्धि के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी कौन सी मानी जाती है? दोमट मिट्टी को सबसे उपयुक्त मिट्टी के रूप में जाना जाता है। इसमें पौधे जो होते हैं तेजी से बढ़ते हैं। कौन सा कारक किसी स्थान की वनस्पति निर्धारित करता है? यानी कि किसी स्थान पर जो वनस्पतियां पाई जाती हैं उसके लिए मुख्य कारक क्या है? तो उसके लिए मुख्य कारक होती है वहां पर होने वाली वर्षा। तो ये भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। भारत सरकार किस महीने के पहले सोमवार को विश्व हैबिटेट दिवस मनाता है? तो भारत में अक्टूबर का जो पहला सोमवार होता है तो उसी दिन विश्व हैबिटेट दिवस के रूप में मनाया जाता है। और इसकी शुरुआत हुई थी कब? 1985 से।
बिजली कड़कना, तूफानों और आंधियों का होना किस वायुमंडल की, मतलब जो वायुमंडल की कौन सी परत होती है जिसमें बिजली कड़कती है, तूफान और आंधियों का होना पाया जाता है, तो ये क्षोभ मंडल है। इसको तो बिल्कुल रटा हुआ होना चाहिए, ठीक है। और किसी स्थान की आपेक्षिक आर्द्रता मापने का जो यंत्र है उसे कहते हैं हाइग्रोमीटर। हाइग्रोमीटर से किसी स्थान की आपेक्षिक आर्द्रता को मापा जाता है। विश्व में सर्वाधिक लवणता कहाँ पर पाई जाती है? तो ये वान झील में पाई जाती है। और अगर एग्जाम में आ गया कि विश्व में सर्वाधिक लवणता वाला जो वान झील है ये कहाँ पर स्थित है, तब तो फ्रेंड्स याद रखना कि जो वान झील है फ्रेंड्स ये कहाँ पर स्थित है, अगर ये प्रश्न आया तब इसका, इसका उत्तर क्या हो जाएगा? टर्की में, ठीक है। वान झील कहाँ पर स्थित है? ये टर्की में स्थित है। अंतर्राष्ट्रीय अम्ल वर्षा सूचना केंद्र कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो ओस्लो में। ओस्लो में है अंतर्राष्ट्रीय अम्ल वर्षा सूचना केंद्र। अच्छा, अम्ल वर्षा का मुख्य कारक क्या है? सल्फर डाइऑक्साइड है, ये भी याद रखना। पारिस्थितिकी अस्थायी मितव्ययिता है, पारिस्थितिकी अस्थायी मितव्ययिता है, यह किस आंदोलन का नारा है? तो फ्रेंड्स याद रखना कि ये जो आंदोलन था इसको कहते हैं चिपको आंदोलन, ठीक है। तो जो चिपको आंदोलन था ये कहाँ पर चलाया गया था? आपको पता ही होगा कि जो चिपको आंदोलन था ये चलाया गया था उत्तराखंड में, और इसको चलाया कितने किसने था? 1973 में चलाया गया था इसे, और इसको चलाने वाले थे सुंदरलाल बहुगुणा, जो कि अब इस दुनिया में नहीं है, इसी वर्ष उनका निधन हुआ है। तो याद रखना कि पारिस्थितिकी अस्थायी मितव्ययिता है, ये नारा चिपको आंदोलन का है। लवणीय मृदा में उगने वाले जो पादप होते हैं उनको क्या कहते हैं? उनको कहते हैं हेलोफाइट, ठीक है। लवणीय मृदा में हेलोफाइट। और फ्लाई ऐश एक प्रदूषक दहन उत्पाद है। जब आपने देखा होगा कि जब पत्थर के कोयले जब जलते हैं तो उससे क्या होता है, एक प्रकार का जो फ्लाई ऐश होता है उड़ता है। तो ये मतलब जो पत्थर के कोयले होते हैं कोल को जलाने से प्राप्त होता है। तो एग्जाम में ये प्रश्न भी कई बार पूछा गया है। किस देश में सबसे पहले अम्लीय वर्षा हुई थी? तो स्वीडन में हुई थी। कब हुई थी? 1972 में। यह प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, कई बार पूछा गया है। स्मोक सिटी ऑफ इंडिया की उपाधि किसे मिली है? स्मोक सिटी ऑफ इंडिया, तो ये है कोलकाता, पश्चिम बंगाल। और वायुमंडल में सबसे अधिक ओजोन कहाँ पर केंद्रित है? वायुमंडल में सबसे अधिक जो ओजोन पाई जाती है वो समताप मंडल में पाई जाती है। स्टोन कैंसर जैसे खतरे का प्रमुख कारण किसे माना जाता है? तो फ्रेंड्स स्टोन कैंसर जैसे खतरे का जो प्रमुख कारण है वो अम्ल वर्षा को माना जाता है। अब यहाँ पर जो स्टोन कैंसर है इसको ये मत समझ लेना आपकी मानव शरीर में होने वाला रोग है। इसका मतलब ये होता है कि जो स्टोन्स होते हैं, जैसे कि ताजमहल है वो संगमरमर से बना हुआ है, संगमरमर एक स्टोन है, तो उस पर जब अम्ल वर्षा होती है तो वो अपना जो नेचुरल जो उसका स्थायित्व है, जो चमक है, वो समाप्त हो जाती है और धीरे धीरे ये जो पत्थर होते हैं वो गल जाते हैं, तो इन्हें कहते हैं स्टोन कैंसर। तो इसका कारण क्या होता है? अम्ल वर्षा। और अम्ल वर्षा का जो मुख्य घटक है वो है सल्फर डाइऑक्साइड। तो पानी और सल्फर डाइऑक्साइड मिल जाते हैं, फिर H two S O four बन जाता है और ये अम्ल वर्षा होती है। सर्विस स्टेशनों पर मोटर कारों के प्रदूषण जांच में किसकी पहचान तथा उसकी मात्रा को मापा जाता है? तो लेड यानी कि जो पीबी आप कहते हैं ना, संकेतक पीबी होगा, और जो कार्बन कण होते हैं उन्हीं को मापा जाता है। क्षोभ मंडल वायुमंडल का सबसे गर्म परत है क्योंकि ये पृथ्वी के पृष्ठ से गर्म हो जाता है। तो ये भी याद रखना कि कई बार प्रश्न आता है कि क्षोभ मंडल वायुमंडल का सबसे गर्म परत क्यों होता है, तो क्यों, कारण ये है कि पृथ्वी के पृष्ठ से, पृथ्वी की सतह से, सरफेस से ये गर्म हो जाती है। अच्छा, स्मोक सिटी के नाम से किस शहर को जाना जाता है? मैंने आपको बताया था कि स्मोक सिटी ऑफ इंडिया तो कोलकाता है, ये तो आप जानते ही हैं, लेकिन दुनिया का जो स्मोक सिटी है वो है शिकागो, शिकागो चीन। और वायुमंडल में दैनिक मौसम परिवर्तन किस परत के कारण महसूस होता है? आपको महसूस हुआ होगा कि सुबह थोड़ी सी गर्म लगता है, शाम को जाते जाते मौसम बदल जाता है और फिर एनी टाइम आपको हल्की ठंड भी लगती है। तो ये क्षोभ मंडल में जो परिवर्तन होते हैं उसी की वजह से होता है दैनिक मौसम में परिवर्तन। ग्रीन हाउस इफेक्ट के लिए सबसे ज़्यादा जो उत्तरदायी गैस है, ग्रीन हाउस इफेक्ट जो होता है उसके लिए सबसे उत्तरदायी गैस कौन सी है? कार्बन डाइऑक्साइड है। ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? कई बार प्रश्न आता है कि ओजोन दिवस ये कब मनाया जाता है। कई बार ये प्रश्न भी आएगा कि ओजोन जो दिवस होता है, ओजोन डे, ये कब से शुरू हुआ था मनाना? तो याद रखना कि प्रतिवर्ष होता है सोलह सितंबर को ओजोन दिवस, ठीक है। और इसे ओजोन के संरक्षण के लिए मनाया जाता है, आपको पता ही होगा। नाइनटीन एट्टी सेवन से इसको स्टार्ट किया गया था, उन्नीस सौ सत्तासी से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। और क्लोरोफ्लोरोकार्बन का व्यापारिक नाम क्या है? इसको सी एफ सी भी कहते हैं, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, तो इसको कहते हैं फ्रियॉन, ठीक है। और जलवायु परिवर्तन के लिए उत्तरदायी गैसें कौन-कौन सी हैं? तो जलवायु परिवर्तन के लिए फ्रेंड्स जो उत्तरदायी गैस है वो है नाइट्रस ऑक्साइड, एन टू ओ लिखते हैं इसे, मीथेन है सी एच फोर और सी एफ सी है, इसके अलावा जलवाष्प भी होता है। ओजोन छिद्र का कारण कौन सी गैस बनती है? तो ये सी एफ सी ही बनती है ओजोन छिद्र का कारण। ताजमहल की मौलिक सुंदरता के नष्ट होने का कारण कौन सी गैस है? तो मैंने आपको बताया था कि ताजमहल जो है ये संगमरमर से बना हुआ है। सल्फर डाइऑक्साइड की वजह से क्या होता है? अम्लीय वर्षा होने लगती है और क्या होता है कि ताजमहल की जो नेचुरल ब्यूटी है वो धीरे धीरे समाप्त हो रही है, क्योंकि इसके जो पत्थर हैं वो हल्के से अब पीले होते जा रहे हैं। अब यहाँ पर देखो मैं आपको बताऊंगा वन नीति से संबंधित कुछ अधिनियम जो कि एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। इनमें से कोई ना कोई एक प्रश्न तो पूछा ही पूछा जाता है। तो वन नीति उन्नीस सौ बावन में लागू हुई थी पहली बार और उन्नीस सौ अट्ठासी में इसे संशोधित किया गया था। ये मैंने आपको बताया था, आपको फिर से आपको बता रहा हूँ।
भारतीय वन अधिनियम 1927 में आया था, क्योंकि वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 में आया। और वन संरक्षण अधिनियम ये कब आया था? 1980 में आया था, जबकि पर्यावरण संरक्षण अधिनियम आया 1986 में। वन संरक्षण अधिनियम 1980 में, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 में। वन और पर्यावरण में जो अंतर है उसको भी आप थोड़ा सा समझिएगा, ठीक है। जैव विविधता अधिनियम आया था 2002 में, एग्जाम में कई बार ये पूछा गया है। पुष्पों का जो अध्ययन होता है उसे कहते हैं एंथोलॉजी। क्या कहते हैं? एंथोलॉजी। और कौन सा एंजाइम लार में पाया जाता है तो उसका नाम है टाइलिन। टाइलिन नामक जो एंजाइम है वो लार में पाया जाता है। मनुष्य में मादा जनन अंग से किस हार्मोन का स्राव होता है तो ये है एस्ट्रोजन। और मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? यकृत होती है, ये तो आपको पता ही होगा। भारत में सर्वाधिक वर्षा किस मानसून से प्राप्त होती है? एग्जाम में कई बार पूछा गया प्रश्न है, इसका उत्तर हो जाएगा दक्षिणी पश्चिमी मानसून से भारत में सबसे अधिक वर्षा प्राप्त होती है। भारत के पूर्वी तट को कहा जाता है कोरोमंडल तट, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। भारत के पूर्वी तट को किस नाम से जाना जाता है? कोरोमंडल तट। जबकि भारत का जो पश्चिमी तट है उसके उत्तरी भाग को कहते हैं कोंकण तट और दक्षिणी भाग को कहते हैं मालाबार तट। तो कोरोमंडल तट, कोंकण और मालाबार तट, ये बिल्कुल आपको याद रहना चाहिए। गुइंडी नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? Very important question. Guindy national park ये कहाँ पर स्थित है? तो ये चेन्नई में स्थित है। और अगला क्वेश्चन बनेगा कि कंचनजंगा किस राज्य में स्थित है? कंचनजंगा तो ये सिक्किम में स्थित है। कंचनजंगा इसको जो है सेवालुंगमा कहते हैं लिम्बू भाषा में। विश्व की तीसरी सबसे ऊंची पर्वत चोटी है और यह सिक्किम के उत्तर पश्चिम भाग में नेपाल की सीमा पर है। तो कंचनजंगा सिक्किम में है, याद रखना। भारत में रबर का उत्पादन सबसे ज्यादा कहां पर होता है? केरल में होता है। और अग्निवलय किसे कहा जाता है? अग्निवलय। तो फ्रेंड्स विश्व के लगभग दो तिहाई ज्वालामुखी प्रशांत महासागर के वृत्त पाए जाते हैं। अब इनको ज्वालावृत्त या अग्निवृत्त कहते हैं या इन्हें अग्निवलय कहते हैं। अब यहां पर यह याद रख लो, बहुत ही महत्वपूर्ण लाइन है कि अग्निवलय पांच प्लेटों का सम्मिलित भाग है। कई बार पूछा गया है कि अग्निवलय में कितनी प्लेटें पाई जाती हैं, तो कुल मिला के पांच प्लेटें पाई जाती हैं अग्निवलय में। अपसौर की घटना कब होती है? अपसौर की घटना मतलब देखो अपसौर वाले दिन क्या होता है, देखो जो इसको जो है अपसौर को क्या कहते हैं, तो अपसौर का मतलब मैं आपको बताता हूं। देखो जब पृथ्वी सूर्य से अधिकतम दूरी पर होती है तो अपसौर होता है, और इसे इंग्लिश में क्या कहते हैं, अपसौर को इंग्लिश में क्या कहेंगे, इसको कहते हैं aphelion, A P H E L I O N.
और इसी के साथ एक और होता है, अपसौर हो गया, एक होता है उपसौर, तो वो घटना कब होती है ये आप हमें बताओ, आगे मैं इसके बारे में आपको बताऊंगा। ये बताओ कि एचडीआई मानव विकास सूचकांक को कौन सी संस्था जारी करती है? तो यूएनडीपी जारी करती है, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा जारी किया जाता है एचडीआई ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स। और ये भी याद रखना कि 2020 में भारत की रैंक है 131, टॉप पर रहा है नॉर्वे। भारत में हरित क्रांति का सूत्रधार किसे माना जाता है? तो डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को। जबकि प्रश्न आएगा कि विश्व में हरित क्रांति किसने लाई थी या विश्व में हरित क्रांति के प्रणेता कौन थे, तब इसका उत्तर हो जाएगा डॉक्टर नॉर्मन बोरलाग। भारत में श्वेत क्रांति के जनक माने जाते हैं डॉक्टर वर्गीस कुरियन, कई बार पूछा गया प्रश्न है। और मधुमक्खी पालन को कहते हैं एपीकल्चर, ठीक है, एपीकल्चर। और मधुमक्खी और मधुमक्खी पालन के लिए सबसे उपयुक्त जो पेड़ होता है वो लीची का होता है। जबकि रेशम को का जो कीड़ा होता है, तो रेशम कीट पालन को तो पहले ये, ये समझ लो कि रेशम कीट पालन को कहते हैं सेरीकल्चर, और रेशम कीट पालन के लिए सहतूत का पेड़ सबसे अच्छा माना जाता है। हाथी का जो गर्भकाल होता है वो कितना होता है? 22 माह का होता है, मतलब नियर अबाउट 2 महीने कम 2 साल। और कीटभक्षी पौधे ये कहाँ पर पाए जाते हैं? तो फ्रेंड्स कीटभक्षी पौधे वहां पर पाए जाते हैं जहां पर नाइट्रोजन तत्व की कमी होती है। विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तो इनका नाम है बछेंद्री पाल। 1984 में इन्होंने ये चढ़ाई की थी। तो विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली जो पहली भारतीय महिला थी वो है बछेंद्री पाल। पूर्वांचल की पहाड़ियां भारत देश को किस देश से अलग करती हैं? तो म्यांमार से, ये भी आपको याद रखना है। देशांतरों की संख्या कितनी है? देशांतरों की संख्या होती है 360। देशांतर क्या होते हैं? अब देखो ये हो गई पृथ्वी, ऊपर हो गया नॉर्थ पोल, नीचे हो गया साउथ पोल, तो यहाँ से कुल मिला के 60 इस प्रकार से रेखाएं खींची जाती हैं। तो कुल कितनी होती है? 360 रेखाएं होती हैं। मतलब 360 भागों में हमारी पृथ्वी को बांट दिया गया है और यहाँ पर इन्हें कहा जाता है देशांतर, ठीक है। तो उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली 360 रेखाओं को देशांतर रेखाएं कहा जाता है। पृथ्वी की उपसौर स्थिति कब होती है? मैंने आपको बताया था कि आगे मैं आपको बताऊंगा। तो देखो ये पेरिहेलियन स्थिति होती है 3 जनवरी को, और अपसौर कब होता है? 4 जुलाई को। तो ये पॉइंट रट लेना। काला सागर किस देश के दक्षिण में स्थित है? तो रूस के। और मार्ग कर, सेवा कर, शिक्षा कर और सीमा कर में कौन सा कर है? मार्ग कर, सेवा कर, शिक्षा कर और सीमा कर में कौन सा कर है, कौन सा टैक्स है जो भारत सरकार द्वारा नहीं लगाया जाता? तो ये है मार्ग कर, ठीक है, मार्ग कर। कौन सा खनिज केरल में बहुतायत में मिलता है? तो यह है मोनोजाइट। और भारत में यूरेनियम कहाँ पर पाया जाता है? तो भारत के कई राज्यों में यूरेनियम पाया जाता है, जैसे कि राजस्थान, झारखंड, छत्तीसगढ़, मेघालय, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश। वर्तमान में झारखंड और आंध्र प्रदेश में ही यूरेनियम का खनन किया जा रहा है। तो बेसिकली आप इसे झारखंड और आंध्र प्रदेश मानकर चलिए।
दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन, इसको आप कहते हैं SAARC, South Asian Association for Regional Cooperation. इसकी स्थापना कब हुई थी? 1965 में हुई थी। दिलवाड़ा मंदिर किस धर्म से संबंधित है? तो ये जैन धर्म से संबंधित है। दिलवाड़ा मंदिर, इसे दिलवाड़ा भी कहते हैं, पांच मंदिरों का एक समूह है। कई बार पूछा गया प्रश्न है कि दिलवाड़ा मंदिर कितने मंदिरों का समूह है? तो पांच मंदिरों का। और ये राजस्थान के सिरोही जिले के माउंट आबू नगर में है और इन मंदिरों का निर्माण ग्यारहवीं और तेरहवीं शताब्दी के बीच किया गया है। शिलालेखों का जो अध्ययन होता है उसको क्या कहते हैं? एपिग्राफी कहते हैं। ये भी कई बार पूछा गया प्रश्न है। और विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम क्या है? तो सभी विटामिन के जो रासायनिक नाम है वो आपको बिल्कुल पता होना चाहिए। साइनोकोबालामिन कहते हैं विटामिन बी ट्वेल्व को। मलेरिया रोग में शरीर का कौन सा जो पार्ट है वो प्रभावित होता है? तो ये तिल्ली जो प्लीहा होता है वो प्रभावित होता है। एलपीजी का मुख्य घटक होता है प्रोपेन। कई बार पूछा गया प्रश्न है ये। कौन सा क्रम पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा प्रवाह के संबंध में सही है? तो याद रखना कि जो पारिस्थितिकी तंत्र है उसमें उत्पादक से उपभोक्ता और फिर उपभोक्ता से अपघटक, तो ये सही क्रम होता है। ये प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है। जेट्रोफा का नाम आपने सुना होगा। जेट्रोफा जो कि बायोडीजल के लिए प्रयोग में लाया जाता है, तो यह किस कुल का पौधा है, किस फैमिली का प्लांट है? ये यूफारबिएसी कुल का पौधा है, ये भी आपको याद रखना है। तुलसी का पौधा आपके घर में जरूर होगा, आपने जरूर लगाया होगा। तुलसी के पौधे का जो साइंटिफिक नेम है वो होता है ओसिमम सैक्टम, ओसिमम सैक्टम। और विश्व पर्यावरण दिवस ये कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष पाँच जून को, आपको पता ही है। 2021 की थीम क्या है? इकोसिस्टम रेस्टोरेशन। और 2021 का जो होस्ट कंट्री है, मेजबान देश है, वो है पाकिस्तान। ये प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। भारत में विश्व पर्यावरण दिवस 2021 की थीम, देखो यहाँ पर मैं एक बात स्पष्ट कर दूं कि विश्व पर्यावरण दिवस ये होता है पाँच जून को, ये कंफर्म हो गया। इसकी थीम क्या है? इकोसिस्टम रेस्टोरेशन है, ये भी कंफर्म हो गया। लेकिन भारत में जो पर्यावरण दिवस मनाया गया पाँच जून को, तो भारत में उसकी थीम रखी गई बेहतर पर्यावरण के लिए जैव ईंधन को बढ़ावा देना। Wild life institute of India यानी कि डब्ल्यू आई आई कहाँ पर स्थित है? देहरादून उत्तराखंड में। सोलह घास, सोलह घास कहाँ पर पाई जाती है? तो ये पश्चिमी घाटों पर पाई जाती है सोलह घास। और भारत में पेलिकन पक्षी जो होते हैं ये कहाँ पर प्रजनन करते हैं? यूपीटीटी में पूछा गया प्रश्न है ये। तो याद रखना कि नेलापट्टू, कुंथनकुलम, कोक्कारे और बेलूर आदि जो जगहें हैं वहां पर पेलिकन पक्षी अपना प्रजनन करते हैं। मिनी माता रोग के बारे में मैंने आपको शुरू में ही बताया था, ये होता है पारा प्रदूषित मछलियों की वजह से। और ओजोन परत का अधिकतम ह्रास कहाँ पर हुआ है, ये प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। ओजोन परत का अधिकतम ह्रास हुआ है दक्षिणी ध्रुव पर, ये आपको बिल्कुल रटा हुआ होना चाहिए।
और पुष्कर मेला कहाँ पर आयोजित किया जाता है? अजमेर में। अल्ट्रावायलेट ए, अल्ट्रावायलेट बी और अल्ट्रावायलेट सी रेज में कौन सबसे अधिक हानि पहुंचाती है? तो याद रखना अल्ट्रावायलेट सी सबसे अधिक हानिकारक मानी जाती है। गिर शेर परियोजना कहाँ पर अवस्थित है? ये प्रश्न तो कई बार रिपीट हुआ। यूपीटीटी का अगर पिछले साल के अगर आप क्वेश्चन पेपर देखेंगे तो ये प्रश्न रिपीट होते होते मतलब पता नहीं कितनी बार रिपीट हुआ है। तो गिर शेर परियोजना जो है ये गुजरात में स्थित है, याद रखना। गिर को 1973 में नेशनल पार्क घोषित किया गया था और यह एकमात्र ऐसा उद्यान है जहां पर एशियाई शेर पाए जाते हैं, इन्हें इसीलिए इसको होम ऑफ एशियन लायंस भी कहा जाता है। और डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का मुख्यालय तो ये ग्लैंड स्विट्जरलैंड में है। और जैसा कि मैंने शुरू में आपको बताया था कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का जो प्रतीक चिन्ह है वो है जायंट पांडा। और इसी के साथ अगला क्वेश्चन होगा कि गंगा नदी कहाँ से निकलती हैं? तो फ्रेंड्स याद रखना कि गंगा नदी जो है ये गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती हैं। देवप्रयाग में भागीरथी अलकनंदा से निकलती है। इसके बाद दोनों धाराएं आकर जो संयुक्त होती हैं तो उसको गंगा कहा जाता है। भारत की सबसे लंबी नदी मानी जाती है गंगा, लंबाई है 2525 किलोमीटर। कोटोपैक्सी एक जागृत ज्वालामुखी है और ये स्थित है कहाँ पर? तो ये दक्षिण अमेरिका इक्वाडोर के एंडीज पर्वतमाला में स्थित है। तो कोटोपैक्सी कहाँ पर है? एंडीज पर्वतमाला में। तिब्बत की सांगपो नदी भारत में जानी जाती है ब्रह्मपुत्र के नाम से, बहुत इंपॉर्टेंट है। और ब्रह्मपुत्र का नाम आ रहा है तो याद रखना कि माजुली द्वीप विश्व की सबसे बड़ी नदी द्वीप माना जाता है माजुली द्वीप को। ये भी ब्रह्मपुत्र नदी पर ही स्थित है और जो क्षेत्र है वो है आसाम का। घास भूमि क्षेत्र के पारितंत्र की खाद्य श्रृंखला में सबसे उच्च स्तर के जो उपभोक्ता होते हैं वो मांसाहारी होते हैं। आपको पता ही है, उत्पादक, उसके बाद प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता, फिर द्वितीय श्रेणी के, तो ये क्रम चलता है। तो सबसे उच्च स्तर पर कौन बैठता है? मांसाहारी ही जाकर बैठते हैं। और वायुमंडल का प्रमुख स्तर जो पृथ्वी तल के निकट है उसे क्षोभ मंडल कहते हैं। तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। जितने भी परतें हैं उसके बारे में एक अलग वीडियो मैंने आपको बहुत पहले उपलब्ध करवाया था, अगर आपने नहीं देखा है तो लिंक मैं दे दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, एक बार उसको देख लीजिएगा ताकि आपको पृथ्वी के वायुमंडल के सभी परतों के बारे में सारे कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएं। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में कितने अस्थायी सदस्य हैं? तो पांच होते हैं। कौन कौन से हैं? अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस और चीन। दस अस्थायी सदस्य होते हैं जिनका कार्यकाल दो वर्ष का होता है। पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का मुख्य स्रोत होता है सूर्य का प्रकाश। सूर्य का प्रकाश होता है तभी पौधे बनते हैं, पौधे हैं तो फिर उसके बाद टिड्डे उसको खाते हैं या जो शाकाहारी जीव होते हैं उनको खाते हैं, शाकाहारी जीवों को मांसाहारी जीव खाते हैं, तो एक क्रम बनता है। तो यहाँ पर जो पारिस्थितिकी तंत्र है उसमें जो ऊर्जा आती है वो सूर्य के प्रकाश से ही आती है। सूर्य खत्म मतलब दुनिया खत्म।
एगमार्क का संबंध किससे है? तो गुणवत्ता से होता है और इसे खाद्य मंत्रालय जो है लगाता है। और आर्सेनिक द्वारा जल प्रदूषण सबसे अधिक कहाँ पर पाया जाता है? पश्चिम बंगाल में। ये प्रश्न कई बार रिपीट हो रहा है। फूलों की घाटी कहाँ पर अवस्थित है? तो ये उत्तराखंड में अवस्थित है, जबकि ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय है एम्स्टर्डम में। स्थापना इसकी कब हुई थी? 1971 में। ध्वनि प्रदूषण का मापन किस इकाई से किया जाता है? तो याद रखना ध्वनि प्रदूषण को डेसिबल से मापा जाता है। हिमानी द्वारा किस आकार की स्थलाकृति का निर्माण होता है? तो याद रखना कि जो हिमानी होती है वो यू आकार की स्थलाकृति को बनाती है, जबकि जो नौजवान नदियां होती हैं वो वी आकार में बनाती हैं। ताप्ती, सुवर्ण रेखा, नर्मदा और सिंधु में कौन सी नदी बंगाल की घाटी में गिरती है? ताप्ती, सुवर्ण रेखा, नर्मदा और सिंधु में सुवर्ण रेखा जो है ये जगह गिरती है बंगाल की खाड़ी में, जबकि ताप्ती, नर्मदा और सिंधु ये जाकर गिरती हैं अरब सागर में। मध्य प्रदेश का भोपाल शहर झीलों का शहर कहा जाता है। ये प्रश्न भी बहुत बार पूछा गया है कि मध्य प्रदेश का कौन सा शहर झीलों का शहर होता है, तो इसका उत्तर बनता है भोपाल। और अभी हाल ही में स्वच्छ सर्वेक्षण भी जारी हुआ है। आपको पता ही होगा कि इंदौर पांचवी बार भारत का सबसे स्वच्छ शहर बना है। सबसे स्वच्छ राज्य कौन सा बना है? सबसे स्वच्छ राज्य बन गया है छत्तीसगढ़, ये भी याद रखना। कौन सा सागर यूरोप सागर को नहीं, कौन सा सागर यूरोप को अफ्रीका से अलग करता है? तो ये है भूमध्य सागर। और अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स याद रखना कि 16 सितंबर को। किस खाद्य श्रृंखला में शाकाहारी ही होते हैं? प्राथमिक उपभोक्ता, ठीक है, प्राथमिक जो प्राथमिक उपभोक्ता जो होते हैं वो शाकाहारी होते हैं क्योंकि वो पेड़ पौधों पर डिपेंड करते हैं। और ग्रीन मफलर का संबंध किससे है? ध्वनि प्रदूषण से। आपने देखा होगा कि क्या करते हैं कि सड़कों के, ये सड़कें हो गई, यहाँ पर आवास रहते हैं तो बीच में कुछ परतें लगा दी जाती है पौधों की, ताकि क्या हो कि जो यहाँ पर शोरगुल है वो इन पौधों की वजह से थोड़ा कम हो जाए और यहाँ पर जो सोसाइटीज हैं वो थोड़ी सी शांत रहें। इसको कहते हैं ग्रीन मफलर। भू पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का महत्वपूर्ण स्रोत सूर्य है, तो मैं आपको बता ही चुका हूँ। और टाइटन किस ग्रह का प्राकृतिक उपग्रह है? तो शनि का है। किस मृदा का निर्माण लावा द्वारा होता है? तो काली मिट्टी का। और सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पर पाई जाती है? उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन बायोम जो है वहां पर सबसे अधिक जैव विविधता पाई जाती है। बलुआ पत्थर, ग्रेनाइट, संगमरमर और चूना पत्थर में कौन सा कायांतरित शैल का उदाहरण है? तो याद रखना कि जो यहाँ पर संगमरमर है वो कायांतरित शैल का उदाहरण है इन चारों में। किस मिट्टी का विस्तार भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर है? तो भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर आपको मिलेगी जलोढ़ मिट्टी।
भूकंप की तीव्रता जो मापा जाता है तो जो यंत्र प्रयोग में लाया जाता है उसे कहते हैं सिस्मोग्राफ, सिस्मोग्राफ। और किस पारितंत्र में तत्वों का चक्रण क्या कहलाता है? किसी पारितंत्र में, किसी इकोसिस्टम में तत्वों का जो चक्रण है उसे कहते हैं जैव भू रासायनिक चक्र। इंसुलिन की रासायनिक प्रकृति क्या है? इंसुलिन है क्या? एंजाइम है, प्रोटीन है। तो यहाँ पर याद रखना कि इंसुलिन जो है ये एक प्रोटीन है, ठीक है। और ये इंसुलिन जो है ऐसा प्रोटीन है जिसे वैज्ञानिकों ने सफलता प्राप्त कर ली है प्रयोगशाला में बनाने के लिए। मानव रुधिर वर्ग की खोज सबसे पहले किस वैज्ञानिक ने की? तो लैंड स्टीनर ने की थी। कहाँ पर? ऑस्ट्रेलिया में 1901 में। और बीटी कपास क्या है? तो बीटी कपास मतलब एक ट्रांसजेनिक पौधा है। इन पौधों में बेसिलस थुरिजिन्सिस नामक जीवाणु की उपस्थिति होती है, जिसकी वजह से ये जो पौधे होते हैं वो रोगों से लड़ने में सक्षम होते हैं, यानी कि पैदावार इनसे अधिक होती है। आम पकाने में कौन सा रसायन प्रयोग में लाया जाता है? तो यह है कैल्शियम कार्बाइड। और पौधों में जल का अधिग्रहण किसके द्वारा होता है? जाइलम के द्वारा होता है। बेसाल्ट चट्टानें किस प्रकार की चट्टानें हैं? कई बार पूछा गया प्रश्न है, तो इसका उत्तर हो जाएगा आग्नेय चट्टान है बेसाल्ट चट्टान। और जीवों के व्यवहार का अध्ययन क्या कहलाता है? तो इसे कहते हैं इथोलॉजी। क्या कहते हैं? इथोलॉजी। तो फ्रेंड्स ये थे EVS के एक सौ इक्यावन बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न। मुझे पूरा उम्मीद है कि आपने वीडियो को खूब एंजॉय किया होगा। आपको बहुत सारे प्रश्न ऐसे मिले होंगे जो कि आपको पहली बार मिले होंगे, बहुत सारे प्रश्न आपको आ भी रहे होंगे, लेकिन आपका एक अच्छा सा रिवीजन हो गया। तो वीडियो फ्रेंड्स अगर आपको पसंद आया है तब आप इसे प्लीज़ लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और लेक्चर की पीडीएफ के लिए आइए टेलीग्राम चैनल पर, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, या सीधे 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 सर्च कर लीजिएगा study with gyan prakash लिखकर। तो पूरा वीडियो आपने देखा, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। अब एक लाइक कर दीजिए। Thank you so much, have a great day, जय हिंद।